Okay बिटा, problem number 2 देखे, there are 31 men and 43 women in a bus, एक bus के अंदर 31 men है ठीक है और 43 women है, find out the total number, आपके इसके total number find करने है कि man और woman को मिला कर कितने होंगे, तो solution की इसी तरह heading देंगे, उसके बाद नीचे आज़े, एक line का gap दीजेगा, man in bus, एक bus के अंदर कितने men से, is equals to a sign लगाएं, कितने हैं 31, 3 अलग box में लिखेंगे, 1 अलग box में लिखेंगे, ठीक है, women in bus, कितनी women है, 43, 4 अलग box में और 3 अलग box में, total number, हमें total number किस तरह पता चलेगा, जब हम इनको add करेंगे, plus करेंगे, man और woman को, तो हमारे पास total number आ जाएंगे, plus किस तरह करेंगे, यह देखें, यह कितने है, 3, 1, 2, 3, इसमें कितना add करना है, 1, 1, 2, 3, 4, तो यहां हमने 4 लिखें, इसी तरह आएंगे, 4, 1, 2, 3, 4, इसमें कितने add करने है, 3, 1, 2, 3, total कीजिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो हमारा answer किया जाएगा, 74, total number हमारे पास कितने है, 74,